सांस लेना भी अब मुश्किल हो गया है, वातावरण इतना प्रदूषित हो गया है। नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा हमारा पर्यावरण प्रदूषण, हिंदी निबंध, जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, लोकल एग्जाम में भी निबंध आता है। पर्यावरण प्रदूषण हिंदी निबंध संपूर्ण चर्चा करेंगे विस्तृत रूप से हम। पर्यावरण प्रदूषण आएगा निबंध तो आपको यही निबंध लिखना है। यदि उसमें पूछा जाए पर्यावरण प्रदूषण ना पूछा जाए और पूछा जाए पर्यावरण प्रदूषण की जगह प्रदूषण कारण और निदान, तो भी आपको यही लिखना है, ठीक है। जिसके बाद यदि पूछा जाए पर्यावरण प्रदूषण समस्या और निदान, तो भी आपको यही लिखना है। पर्यावरण प्रदूषण की समस्या, तो भी आपको यही लिखना है। जिसके बाद ये देखिए पर्यावरण प्रदूषण एवं जन चेतना, तो भी आपको यही लिखना है। पर्यावरण बचाओ अभियान में छात्रों का योगदान, तो भी आपको यही लिखना है। देखिए इतने पॉइंट है, इनमें से कुछ भी पूछा जाए आपको पर्यावरण प्रदूषण का निबंध ही लिखना है। ध्यान रखें, आप इन पॉइंटों को नोट कर लेना अच्छे से। थोड़ा सा हम पर्यावरण के बारे में बात करेंगे। सांस लेना भी अब मुश्किल हो गया है, वातावरण इतना प्रदूषित हो गया है। ये देखिए रूपरेखा बना ले सभी। रूपरेखा क्या क्या पढ़ने वाले हैं हम? प्रस्तावना, प्रदूषण के विभिन्न प्रकार और प्रदूषण की समस्या का समाधान, और चौथा पॉइंट हमारा उपसंहार, ठीक है। आप उपसंहार को यहाँ पर लिखेंगे, ओके, यहाँ लिख लेना। ये उपसंहार हो गया हमारा। प्रस्तावना, प्रस्तावना देखिए, प्रदूषण का अर्थ है प्रदूषण पर्यावरण में फैल कर उसे प्रदूषित बनाता है और इसका प्रभाव हमारे स्वास्थ्य पर उल्टा पड़ता है। इसलिए हमारे आसपास की बाहरी परिस्थितियां जिसमें वायु, जल, भोजन और सामाजिक परिस्थितियां आती है, वे हमारे ऊपर अपना प्रभाव डालती है। प्रदूषण एक अवांछनीय परिवर्तन है जो वायु, जल, भोजन, स्थल के भौतिक, रासायनिक और जैविक गुणों पर विरोधी प्रभाव डालकर उनको मनुष्य, वन्य प्राणियों के लिए हानिकारक एवं अनुपयोगी बना डालता है।
कहने का तात्पर्य यह है कि जीवधारियों के समग्र विकास के लिए और जीवन क्रम को व्यवस्थित करने के लिए वातावरण को शुद्ध बनाए रखना परम आवश्यक है। दूसरा पॉइंट देखेंगे हम, प्रदूषण के विभिन्न प्रकार। अब प्रदूषण के कई प्रकार होते हैं, कौन-कौन से होते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। प्रदूषण निम्नलिखित रूप में अपना प्रभाव दिखाते हैं। देखिए, सबसे पहले वायु प्रदूषण। अब हम किसके भेद पढ़ रहे हैं? हम प्रदूषण के भेद पढ़ रहे हैं, है ना, प्रदूषण के भेद पढ़ रहे हैं हम। तो पहला क्या रहेगा? वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण में है, वायुमंडल में गैस एक निश्चित अनुपात में मिश्रित होती है और जीवधारी अपनी क्रियाओं तथा मांस के द्वारा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बनाए रखते हैं। परंतु आज मनुष्य अज्ञातवश आवश्यकता के नाम पर इन सभी गैसों के संतुलन को नष्ट कर रहा है। आवश्यकता दिखाकर वह वनों को काटता है, जिससे वातावरण में ऑक्सीजन कम होती है। मिलों जो फैक्ट्रियाँ होती हैं उनकी चिमनियों के धुएँ से निकलने वाली carbon dioxide, chloride, sulphur dioxide आदि भिन्न भिन्न गैसें वातावरण में बढ़ रही है। वातावरण में क्या हो रहा है? अलग अलग प्रकार की गैसें क्या हो रही, बढ़ रही है। जल प्रदूषण। जल के बिना कोई भी जीवधारी, पेड़ पौधे जीवित नहीं रह सकते। इस जल में भिन्न भिन्न खनिज तत्व खनिज तत्व, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ तथा गैसें घुली रहती है, जो एक विशेष अनुपात में होती है तो वे सभी के लिए लाभकारी होती है। लेकिन जब इनकी मात्रा अनुपात से अधिक हो जाती है तो जल प्रदूषित हो जाता है और हानिकारक बन जाता है। जल के प्रदूषण के कारण अनेक रोग पैदा करने वाले जीवाणु, वायरस, औद्योगिक संस्थानों से निकले पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ, रासायनिक पदार्थ, खाद आदि है। अब हम पढ़ेंगे अगला प्रदूषण हमारा रेडियोधर्मी प्रदूषण। इसमें क्या होता है, जब परमाणु शक्ति परमाणु शक्ति उत्पादन केंद्रों और परमाणु परीक्षणों से जल, वायु तथा पृथ्वी का संपूर्ण पर्यावरण प्रदूषित हो जाता है और वे वर्तमान पीढ़ी को ही नहीं बल्कि भविष्य में आने वाली पीढ़ी के लिए भी हानिकारक सिद्ध हुआ है। इससे धातुएँ पिघलकर सॉरी, धातु पिघल कर पिघल जाती है। धातु क्या होती है? पिघल जाती है और वह वायु में फैलकर उसके झोंकों के साथ संपूर्ण विश्व में व्याप्त हो जाते हैं तथा भिन्न भिन्न रोगों से लोगों को ग्रसित बना देती है। ये होता है परमाणु का प्रभाव, जो रेडियोधर्मी प्रदूषण होता है इसके कारण फैलता है। ये क्या होता है? जो भी परमाणु परीक्षण केंद्र होते हैं वहाँ पर परमा-, परमाणु का क्या किया जाता है? परीक्षण किया जाता है, तो वहाँ से हव-, हवा के माध्यम से वो संपूर्ण विश्व में फैल जाती है। अगला हमारा ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि प्रदूषण, आज ध्वनि प्रदूषण से मनुष्य की सुनने की शक्ति कम हो रही है, उसकी नींद बाधित हो रही है। इससे नाड़ी संस्थान संबंधी और नींद न आने के रोग उत्पन्न हो रहे हैं। मोटर कार, बस, जेट विमान, ट्रैक्टर, लाउड स्पीकर, बाजे, सायरन और मशीनें अपनी ध्वनि से संपूर्ण पर्यावरण को प्रदूषित बना रहे हैं। इससे छोटे-छोटे कीटाणु नष्ट हो रहे हैं और बहुत से पदार्थों का प्राकृतिक स्वरूप भी नष्ट हो रहा है। साथियों, आप घबराएं नहीं, मैं क्लियर कर दूंगा। ये जो पॉइंट है सभी पर्यावरण प्रदूषण के अंतर्गत ही आते हैं, उसी में आप लिख सकते हैं। ठीक है, लास्ट में बताऊंगा आपको, बना रहे वीडियो में, आप पूरा अवश्य देखें। प्रदूषण की समस्या का समाधान। प्रदूषण की समस्या का समाधान। आज औद्योगिकरण ने इस प्रदूषण की समस्या को अति गंभीर बना दिया है। इस औद्योगिकरण तथा जनसंख्या वृद्धि से उत्पन्न प्रदूषण को व्यक्तिगत और शासकीय दोनों ही स्तर पर रोकने के प्रयास आवश्यक है। भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम लागू कर दिया है। इसके अंतर्गत प्रदूषण को रोकने के लिए अनेक योजनाएं बनाई गई है। जो भारत सरकार है उन्होंने उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में जल प्रदूषण को समाप्त करने के लिए, उसके नियंत्रण करने के लिए एक अधिनियम बनाया गया था, जिसमें बहुत सारी योजनाएं बनाई गई थी। लास्ट वाला है हमारा उपसंहार। आपको पता है हम उपसंहार लास्ट में ही लास्ट में करते हैं और प्रस्तावना हम फर्स्ट में लेते हैं, जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ। उपसंहार। इस प्रकार सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं के द्वारा पर्यावरण की विशुद्धि के लिए समन्वित प्रयास किए जाएंगे तो मानव समाज वेद वाक्य की अवधारणा को विकसित करके सभी जीव मात्र के सुख समृद्धि की कामना कर सकता है। ये आज का हमारा वीडियो था।
यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है, उसको दबा लें आप। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सभी साथियों को आप शेयर भी कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ अब क्या करना है आपको। देखिए इसको मैंने छोटा कर दिया है, ये इतना बड़ा हमारा, बिल्कुल यहीं से इनमें से कुछ भी आए, ये हिंदी का हमारा निबंध है, इनमें से कोई सा भी पूछा जाए, पर्यावरण प्रदूषण, प्रदूषण कारण और निदान, पर्यावरण प्रदूषण समस्या और निदान, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या, पर्यावरण प्रदूषण एवं जन चेतना, इनमें से कुछ भी पूछा जाए पूरा आपको यही लिखना है, ऐसे के ऐसे लिखना है। ये प्रदूषण के बारे में ही है, प्रदूषण ये नाम नहीं दिया था स्पेशल के वायु प्रदूषण के बारे में बताओ, जल प्रदूषण के बारे में बताओ, पर्यावरण प्रदूषण, तो इन सभी के कारण क्या होता है, पर्यावरण प्रदूषण होता है। और यहाँ पर ये पॉइंट देखिए, यहाँ पर आपको समस्या आ रही होगी, पर्यावरण जो प्रदूषण के विभिन्न प्रकार क्या है, प्रदूषण के विभिन्न प्रकार, तो हम यहाँ पर जो पर्यावरण प्रदूषण किस किस से होता है उसके बारे में हमने पढ़ा है, वायु प्रदूषण है, जल प्रदूषण है, रेडियोधर्मी प्रदूषण है आदि, सभी के बारे में हमने पढ़ा है। तो ये सभी क्या है, पर्यावरण प्रदूषण के अंग है, ठीक है, इन्हीं के कारण पर्यावरण प्रदूषण होता है। तो ये आज का हमारा वीडियो था जिसमें हमने हिंदी के महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण, जो आज की बहुत ही बड़ी समस्या है पर्यावरण प्रदूषण, क्योंकि वन काटे जा रहे हैं, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, ठीक है, तो ये आ सकता है एग्जाम में, तो आप इसको अच्छे से याद कर लें, इन पॉइंटों को याद कर लें। और रूपरेखा आपको कैसे बनाना है वो हमने आपको बता दिया था, उसी तरह से आप रूपरेखा बना लें। और मैं आपको बहुत ही खास बात बता देता हूँ, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जितने भी हमने निबंध किए हैं उनकी प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ सभी वीडियोस आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें नए वीडियो को प्राप्त करने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।